नमस्कार मैं सुरव और आप देख रहे हैं आज की चोपाल आज की चोपाल में बात बजट की बजट पेश करने का दिन आने वाला है और खबरों में बजट ही बजट छाने वाला है इसलिए आज इस एपिशोड में हम आपको बजट से related वो सारे तक्थे समझाएंगे जो खबरों में हैं लेकिन सबसे पहले ये जान लीजिए कि बजट की खबरों में आज नया क्या है मोधी सरकार एक फरवरी को अंतरीम बजट पेश करेगी यह मोधी सरकार का लगातार छठा केंदरी बजट होगा इस बार वे पूड बजट की जगए अंतरीम बजट पेश करेंगे अभी तक तो बजट में यही खबर आ रही थी लेकिन अब खबर इसके उलट आ रही है नहीं समझें? तो जान लिजिए कि सूत्रों ने बताया है कि इस बार मोधी सरकार अंतरीम बजट नहीं बलकि पूड बजट पेश करेगी और इससे पहले की खबर को जाने आपके लिए यह जानना बहुत ज़रूरी है अंतरीम बजट क्या है और पूड बजट क्या है आप आए दिन सुनते हैं कि इस साल का बजट क्या है तो पहले जानिए कि बजट क्या है समविधान में बजट शबद का जिक्र नहीं है जिसे बोल चाल की भाँसा में आम बजट कहा जाता है उसे समविधान के आर्ड के लेकman 2012 में यनूल Financial Statement कहा गया है आम बजट में सरकार की आर्थिक नीद की दिशा दिखाई देती है इसमें मंत्रालियों को उनके खर्चों के लिए पैसे का बटवारा होता है बड़े तोर पर इसमें आने वालों साल के लिए टैक्स प्रस्तावों का ब्यवरा पेश किया जाता है इसको और भी आसान मासा में समझें बजट एक ऐसा शब्द है जो कि आम जिन्दगी में बहुत ही महत्वपूर भूमी का निवाता है कोई भी समझदार वेक्ति अपने छोटे बड़े काम या किसी भी खर्चे या निवेस का बजट बना कर ही काम करता है ठीक उसी तरह सरकार भी अपने मुख्य काम आए वेक लेखा जोखा बजट से ही पेश करती है और हर साल सरकार जन्ता के सामने अपना बजट प्रश्टित करती है हर साल बजट जो की एक अप्रेल से लेकर 31 मार्च तक यानि की एक साल तक जिसे हम बोलते हैं एक वित्ति वर्स के लिए पेश होता है पहले बजट जो था दो भाग में आता था पहला आम बजट और दूसरा रेल बजट लेकिन अब क्या है कि ये दोनों एक साथ आ गया है जिस वज़े से हम इसे पूर बजट बोलते हैं जो सरकार एक साल के लिए पेश करती है 1924 से ही संसद में एक अलग रेल बजट पेश किया जाता रहा है लेकिन 2018 में मोधी सरकार ने रेल बजट को आम बजट के साथ मिला दिया इस तरह से आम बजट में वे सभी प्रस्ताव शामिल होते हैं जो रेल बजट में अलग से होते थे मोधी सरकार ने सत्ता में आने के बाद बजट के मामले में कई बदलाव किये उसमें फरवरी के अंत में बजट पेश करने की परंपरा भी खत्म कर दी गई अब फरवरी की शुरुवात में बज़ेट प्रेजच होने से, वित्वर्ष की शुरुवात यानि अप्रेल से ही मंत्रालियों को बजट का पैसा आवंटिद कर दिया जाता है। इससे सरकार के बिभागों को बजट का पैसा खर्च करने के लिए ज्यादा वक्त मिल जाता है इसके अलामा कमपनियों को भी टेक्स और कारोबार से जुड़ी योजनाय बनाने में मदद मिलती है आम बजट में क्या शामिल होता है? बजट डॉकेट में करीब 16 दस्तावेज होते हैं इसमें बजट भाषड होता है इसके अलामा हर एक मंद्राले के खर्च प्रस्ताबों का विश्तिरत व्योरा होता है साथ ही रकम कहां से आएगी इसके प्रस्ताबी बजट में बताये जाते हैं अब आईए जानते हैं कि अंतरिम बजट क्या होता है अंतरिम बजट को वोट आन एकाउंट कहा जाता है इसे लेखानुदान मांग और मिनी बजट भी कहा जाता है अंतरिम बजट के जरिये सीमी तवदी यानि कि कुछ महीने के लिए सरकार के जरूरी खर्चे को मंजूरी मिलती है परंपरा रही है कि आम चुनाओं से पहले सरकार अंतरिम बजट पेश करती है पुरानी सरकार का कारेकाल पूरे वित्वर्स के लिए नहीं होता है इसलिए अंतरिम बजट कुछ महीने के लिए पेश किया जाता है हलाकि ये बस परंपरा है ऐसा कोई नियम नहीं है कि चुनाओं से पहले सरकार पूर्ड बजट पेश नहीं कर सकते हाँ भले ही चुनाओं के बाद आने वाली सरकार बदलाओ कर सकती है अब चलिए खबर की ओर बढ़ते हैं तो खबर ये है कि मोधी सरकार आगामी एक फरवरी को सरकार के बचे कारेकाल की जगे पूरे साल के आएवे के लिए एक पूर्ड बजट ला सकती है इस खबर से कॉंग्रेस में हल चले इसको लेकर कॉंग्रेस प्रवक्ता मनिश तिवारी ने कहा है मौजूदा सरकार का कारेकाल 26 माई को समाप्थ होने का जिक्र करते हुए तिवारी ने कहा कि सरकार का कारेकाल जब वित्वर्स 2019-2020 के आरंब होने से 56 दिनों के भीतर समाप्थ हो रहा है तो फिर सरकार कैसे 300 65 दिनों का बजट पेश कर सकती है 5 साल के लिए चुनकर आई सरकार 6 पूर्ड बजट पेश नहीं कर सकती ऐसा हुआ तो संसत के भीतर और बाहर कॉंग्रेस विरोध करेगी वहीं बिजेपी नेताओं का जवाब है कि कॉंग्रेस की सरकार पहले ही परंपरा का उलंगन कर चुकी है इसलिए वह भाजपा को इस बारे में सिक्षा न दे भाजपा नेताओं के अनुसार लेखा अनुदान किसी पूर्ड बजट की तरह ही होता है और सरकार को किसानों, ग्रामीडों और मध्धवर्गे के लिए रियायत देने की घोषडा से पीछे नहीं हटना चाहिए लेकिन अभी तक सरकार की तरफ से ये साफ नहीं किया गया है कि आगामी बजट, पूर्ड बजट होगा या अंतरीम बजट हलाकि बीते दिनों वित्यमंत्री अरुड जेटली ने कहा था कि अंतरीम बजट वो टाप एकाउंट से बढ़कर होगा सूत्रों के अनुसार इस बार के बजट में मोधी सरकार मिडिल क्लास को लुभाने के लिए इंकम टेक्स लाफ देने की घोषडा कर सकती है इसके साथ ही वित्यमंत्राले बचत सीमा बढ़ाने प्रंसंधारियों के लिए टेक्स लाब और हाउसिंग लोन के ब्याज पर और अधिक छूट देने जैसे विकल्ब पर भी विचार कर रही है इस बार फिर से वेत्न भोगी क्लास को राहत देने के लिए उम्मीद जताई जा रही है इसके लामा सरकार कस्टम ड्यूटी में भी बदलाव कर सकती है यहाँ चलते चलते हमां को ये बता दें कि आजाद भारत का पहला बजट भी अंतरी मजड था तकालीन बित्यमंतरी सड मुखम सेटी ने 26 नमंबर 1947 को पेश किया था यह 15 गस्त 1947 से 31 मार्च 1948 तक 7.5 माह के लिए था 28 परवरी 1948 को जब उन्होंने पूर्ड बजट पेश किया तब बताया कि पिछले साल अंतरी मजट पेश किया था तो आज की चौपाल में यह थी बजट को लेकर पूरी खबर अंतरी मजट क्या होता है पूर्ड बजट क्या होता है आपने इसके बारे में जाना और मोधी सरकार अब तक बजट में क्या-क्या परिवर्तन कर चुकी है आपने यह जाना आज की चौपाल में बस इतना ही कल फिर मिलेंगे किसी और खबर के साथ आशान भाशा में आपको समझाएंगे बड़ी से बड़ी खबर को तब तक के लिए नमस्कार